अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, वर्चुअल यूनिवर्सिटी में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं vu khanpur चैनल और आज की इम्पोर्टेंट वीडियो उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जिनकी फॉल 2020 में एक तो नीड बेस्ड स्कॉलरशिप अप्लाई किया था, लेकिन उससे पिछला जो सेमेस्टर था वो था स्प्रिंग 2024। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट को नीड बेस्ड स्कॉलरशिप भी लगी थी और मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप भी लगी थी, लेकिन तब ऐसा हुआ था कि सेमेस्टर आलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था, आखिरी महीने के लास्ट डेज़ में जाके स्कॉलरशिप की अनाउंसमेंट हुई थी। तब तक सभी स्टूडेंट ने अपनी फ़ीसेस जो हैं वो जमा करा दी थी, चाहे वो जिनको नीड बेस मिली या मेरिट बेस। अब अगला सेमेस्टर स्टार्ट हो गया और अगले सेमेस्टर की फ़ीस भी आ गई, तो वो स्टूडेंट यकीनन ये पूछ रहे थे कि जानना चाह रहे हैं कि उनकी जो फ़ीस थी वो कहाँ पे अब कैसे एडजस्ट होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ कि आपने अब उसके लिए करना क्या है। तो चलें आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से ये होता है कि अगली वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर खुद ही आ जाती है और चैनल आपके सामने है vu ideas Khanpur। अच्छी चीज़ें लगें तो कमेंट्स करें और कुछ पूछना हो तो भी कमेंट्स करें। कोशिश करता हूँ कि आपके तमाम जितने भी कमेंट्स उसका रिप्लाई दे पाऊँ। तो सिंपल मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों की स्कॉलरशिप पिछले सेमेस्टर में लगी थी उनको उनकी जो vu email है उसके ऊपर एक इस तरह का मैसेज यूनिवर्सिटी ने किया था इसी मंडे को, और उसमें लिखा वो नीड बेस्ड स्कॉलरशिप की तरह था। और अगर उन लोगों को ये ईमेल आई होगी जिन्होंने vu email लगाई हुई है अपने मोबाइल के अंदर या लैपटॉप के अंदर, जो vu से स्टूडेंट को बना के दी जाती है। यहाँ पे एक स्टूडेंट के बारे में बताया गया, it is confirm that your scholarship adjustment is under process. You are advised to please convert your semester voucher into installment. Hopefully the same will be adjusted on or before the due date, i.e. मतलब नवंबर आठ दो हज़ार चौबीस। आज छः है, उन्होंने कहा था कि आठ नवंबर तक जो है वो आपकी ये फ़ीस जो पिछले सेमेस्टर में आपको स्कॉलरशिप की सूरत में यूनिवर्सिटी की तरफ से मिली थी वो एडजस्ट हो जाएगी। लेकिन आपने करना क्या है कि आपने जस्ट इंस्टॉलमेंट कर देनी है अपनी, पर जितनी उसमें से होगी वो एडजस्ट हो जाएगी और बाकी बच जाएगी। अब आ जाएं चेक कर लेते हैं एल एम एस, क्या आज तक, आज डेट हो चुकी है छः, तो क्या वो एडजस्ट हो चुकी है। Simply V U L M S लिखेंगे। एल एम एस लिखने के बाद आपने सिंपल जैसे ही ओपन होता है एल एम एस, आपने अपना अकाउंट बुक चेक करना है। और ऐसे तमाम स्टूडेंट्स एक तो vu email अपने एल एम एस के अंदर मोबाइल के अंदर लगा लें, और दूसरा जो है अपनी जो फ़ीस है उसको समझ इन कन्वर्ट कर दें इंस्टॉलमेंट में। कन्वर्ट करने से ये होगा कि जो जितनी उसकी फ़ीस है उस फ़ीस के अगेंस्ट, स्कॉलरशिप के अगेंस्ट वो एडजस्ट हो जाएगी, बाकी जो बचेगी वो आपको पे करना पड़ेगी। तो हम चाहते हैं अकाउंट बुक में चेक करते हैं जाके और देखते हैं कि क्या एडजस्ट हो चुकी है, और अगर एडजस्ट होगी तो वो किस तरह से शो होगी। अच्छा जी, आज छः होगी लेकिन अभी तक इनकी एडजस्ट नहीं हुई, तो मेल आपने चेक कर लेनी है और मेल आपको यकीनन vu ईमेल के ऊपर आनी है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। प्रोफाइल में जाएंगे और उसके अंदर आपको अपनी तस्वीर के नीचे एक इस तरह का ईमेल नज़र आएगा और ये जो है ये vu ईमेल होती है। इसको कैसे मोबाइल में लगाना है, रीसेट कैसे पासवर्ड करना है, इसका वो सारी चीज़ें आपको पहले से बताई जा चुकी हैं। अब अगर तक अभी तक नहीं हुई और कुछ लोगों को मेल भी नहीं आई या कुछ भी इस तरह का है तो आपने अब कैसे यूनिवर्सिटी को बताना है, बताने के लिए सिंपल आपने LMS ओपन करना है और जाना है हेल्प में। ये बिल्कुल आपको नीचे नीचे हेल्प नज़र आ रहा है। हेल्प ओपन करेंगे तो अगला जो पेज ओपन होगा ये vu सपोर्ट सिस्टम का है। इसको भी आपने अपने LMS ID से लॉगिन कर लेना है। LMS ID और पासवर्ड वही जो आपके LMS का है। लॉगिन सक्सेसफुल, ऊपर मैसेज आ गया और साथ में ही ये जो सपोर्ट सिस्टम है vu का ओपन हो जाएगा। जैसे ओपन होता है मैं मज़ीद आपको बता देता हूँ कि वहाँ पे आपने किस डिपार्टमेंट जाके अपनी क्यूरी सबमिट करनी है। और ऐसे भी हो सकता है कि अभी आ, कुछ ऐसे स्टूडेंट हों जिनकी लास्ट सेमेस्टर था उनको भी स्कॉलरशिप लगी हुई थी, तो अब वो क्या करेंगे, ज़ाहिर है उनका उन्होंने फ़ीस पे की होगी तो वो यकीनन ये चाहेंगे कि जो स्कॉलरशिप की अमाउंट उनको मिली है तो वो वापस हो जाए, वापस भी हो सकती है। उसके लिए आपने जाना है यहाँ पे फाइनेंस डिपार्टमेंट में BS मैटर में देख लेते हैं।
That's good.
यहाँ पे देखें एडजस्टमेंट ऑफ स्कॉलरशिप लिखा हुआ है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे अब आपने लिखनी कि आपको इतनी स्कॉलरशिप मिली थी तो काइंडली वो एडजस्ट कर दें, सिंपल इतना सा लिखना है आपने। और यहाँ पे हम देखें पुराने जो माई टिकट्स हैं तो जैसे आप सबमिट करेंगे तो टिकट जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे देखें मैंने पहले से किया हुआ था तो यहाँ पे जो उनका एक रिप्लाई आया हुआ है, I have awarded fifty percent merit based scholarship, kindly adjust this in fall twenty twenty four semester. ठीक है, अभी जो स्टार्ट हो चुका है, क्यूरी सबमिट की हुई थी, उनका जवाब आया कि dear student your LMS account will be adjusted with twenty two to twenty five working days. ये जो क्यूरी है सबमिट की गई थी चार नौ को, ठीक है। तो उनका फिर मेल आ गया और मेल इस तरह का शेप में है कि आपकी जो फ़ीस है यानी फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिली है। फिफ्टी परसेंट का मतलब है कि जितनी सेमेस्टर फ़ीस है आपकी उसका हाफ, और अठारह तकरीबन हज़ार फ़ीस होती है तो तकरीबन नौ हज़ार रुपये इनकी लगी है और वो नौ हज़ार रुपये इनकी एडजस्ट हो जाएगी। तो ये मामला इस तरह है। तो जो पास आउट हो चुके हैं उनको स्कॉलरशिप मिली थी वो भी वापसी का कह सकते हैं कि उनकी जो फ़ीस है ना वो अब स्कॉलरशिप अमाउंट मिली है तो वो उनको रिफ़ंड की जाए। वो सारा मामला इसी तरह ही है कि आपने यहाँ पे आना है और फिर अपनी जो क्यूरी है यहाँ पे सबमिट कर देनी है। फ़ीस मैटर अदर वालों को लिख दें या स्कॉलरशिप वालों को लिख दें, जैसे भी है आपने फ़ीस सेक्शन में जाकर लिख देना है। मैं दोबारा से थोड़ा सा बता देता हूँ, यहाँ पे फाइनेंस में जाएंगे और फिर फ़ीस मैटर जो है वो BS, और यहाँ पे आपने जो भी रेलिवेंट आपका ऑप्शन है चूज़ करके उसमें जाके आपने वो लिख देना है, ठीक है जी। इतना सा काम करना है और बाकी ये आठ तारीख तक आपकी एडजस्टमेंट हो जाएगी। जितनों को भी मिली है, तकरीबन कोई सात सौ से आठ सौ स्टूडेंट था जिसको स्कॉलरशिप मिली थी।
नीड बेस और मेरिट बेस। होपफुली ये चीज़ें समझ आ गई होंगी और परेशानी ख़त्म हो गई होगी। एक तो ये है कि आप स्टूडेंट ये सोचते होंगे कि मेरी तो इतनी स्कॉलरशिप लगी है, तो ये पहले से पता होता है हर स्टूडेंट को कि 50 परसेंट लगी है। अब जिसकी 50 परसेंट लगी उसको नौ से साढ़े नौ हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप मिलनी है और उसकी सेमेस्टर फ़ीस अठारह हज़ार है, तो उसे चाहिए कि जो पहली आ, आ, उसकी है इंस्टॉलमेंट वो जमा करा दें, ठीक है। मतलब इसकी लास्ट डेट जैसे आठ नवंबर ड्यू डेट है, तो फिर ऐसे करना है उन्होंने कि जिनकी ज़्यादा फ़ीस है, मतलब सेमेस्टर की फ़ीस ज़्यादा है लेकिन स्कॉलरशिप कम है, तो ज़ाहिर है सारी की सारी तो ऑफ नहीं होगी। तो पहला जो सेमेस्टर चलान है वो ड्यू डेट के अंदर जमा करा दें, यानी ड्यू डेट आठ है तो कोशिश करें आठ तक वेट करके, अगर उस दिन भी नहीं होती तो फिर स्टैंड बाई रखें और जमा करा दें के बजाय उसका लेट हो जाए, ठीक है। तो होपफुली ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगली वीडियो के लिए इंतज़ार करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।